दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ gulab jamun से एक बहुत ही टेस्टी एंड इजी केक की रेसिपी। इस केक को आज हम तवे पर बेक कर रहे हैं, यानी कि ये केक बिना ओवन, बिना अंडा, बिना प्रीमिक्स का बनने वाला है। केक बिल्कुल बेकरी स्टाइल की बनेगी दोस्तों, किसी भी स्पेशल ओकेशन में आप इस केक को बहुत ही आसानी से बना सकेंगे। दोस्तों, बहुत सारे टिप्स के साथ इस वीडियो को मैं शेयर कर रही हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी रेसिपी।
हाय एवरीवन, मैं हूं Sunita, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Sony's Kitchen.
दोस्तों, सबसे पहले तीन चौथाई कप दूध ले ले। दूध गर्म या ठंडा नहीं होना चाहिए, दूध रूम टेम्परेचर में ही लेना है। अब इसमें एक बड़ा चम्मच वाइट विनेगर या नींबू का रस डालकर मिलाकर साइड में रख दे। अब एक केक टिन में मैंने ऑयल लगाकर ग्रीस कर लिया है। इसमें या तो बटर पेपर लगा ले या तो थोड़े से मैदा छिड़क कर ले ले। अब इस केक टिन को रखते हैं साइड में। चलिए अब केक के लिए बैटर बना लेते हैं। बैटर बनाने के लिए एक बोल में दो बड़े चम्मच मैं रिफाइंड ऑयल ले रही हूँ। इसकी जगह आप मेल्टेड बटर भी ले सकते हैं। साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा कप पिसी हुई चीनी। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे जो हमारा रेडी किया हुआ कर्डल मिल्क, यानी कि जो दूध में हमने विनेगर डालकर रखा था वो दही जैसी हो गई है, इसे अब हम ऐड कर देंगे। अगर ये आपको नहीं करना है, विनेगर नहीं है, तो आप इसके जगह एक चौथाई कप दही डाल दें। एक चौथाई कप मैं इसमें मिल्क पाउडर डाल रही हूँ, इससे टेस्ट अच्छी आएगी। अब सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे जैसे कि इसमें कोई भी लम्स ना हो। अब एक छलनी ले लेंगे, इसमें डालेंगे आधा कप मैदा, आधी छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, आधी छोटी चम्मच ही बेकिंग सोडा डाल देंगे। मैं स्टील के चम्मच से ही मेज़र कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। अब अच्छे से इसे भी छान लेंगे। अब सभी चीज़ों को चलिए बढ़िया से फिर से मिक्स कर लेते हैं। केक में फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच वेनिला एसेंस। अब एक बार मिक्स करने के बाद देखिए बैटर तैयार है। बैटर की कंसिस्टेंसी रिबन जैसी होनी चाहिए। अब इस बैटर को हमारा रेडी किया हुआ केक टिन में ट्रांसफ़र कर देंगे। मैंने साइड बाय साइड तवा को गर्म होने के लिए रख दिया था। तवा गर्म हो चुका है। केक टिन को हल्का सा टैप टैप करके तवे के ऊपर देखिए मैंने एक वायर रैक रखा है, इसके ऊपर केक टिन को रखेंगे, ढक देंगे एक भगोना से लो फ्लेम पे 20 से 25 मिनट के लिए केक को बेक होने दे। आप 20 मिनट के बाद एक बार चेक करें, जब आपको टूथपिक क्लीन मिले यानी कि समझ जाइए केक बेक हो चुका है। केक को निकालकर ठंडा होने के लिए रूम टेम्परेचर में ही छोड़ दे।
और साइड बाय साइड जब तक हमारा केक ठंडा हो रहा है, हम क्रीम रेडी कर लेते हैं केक के लिए। मैं ले रही हूँ ट्रॉपोलाइट प्रीमियम वाली एक कप ठंडा व्हिपिंग क्रीम। आप कोई भी अच्छी ब्रांड की व्हिपिंग क्रीम ले सकते हैं। व्हिपिंग क्रीम ना मिले तो व्हिपिंग क्रीम पाउडर भी आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, उसे यूज़ कर सकते हैं। मैंने पहले भी उसे यूज़ करने का तरीका बताया है। अगर ये दोनों ही नहीं है तो फ्रेश क्रीम से आइसिंग कैसे करें केक की, क्रीम चीज़ फ्रॉस्टिंग से लेकर बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग सब कुछ मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। प्लेलिस्ट में cake recipes को ज़रूर चेक कर ले, आपको बहुत ऑप्शंस मिल जाएंगे। अगर व्हिपिंग क्रीम को फेंटने के लिए इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो हैंड ब्लेंडर से कर सकते हैं। हैंड ब्लेंडर से भी उतना ही अच्छी रिजल्ट आती है, लेकिन थोड़ी सी ज़्यादा समय लग जाएगी। इलेक्ट्रिक बीटर यूज़ करते हैं, पहले स्लो स्पीड से स्टार्ट करें, फिर स्पीड को बढ़ा दीजिए और जब इसमें स्टिप पिक्स आ जाएगा तब आपका क्रीम फिट करके रेडी, यानी कि क्रीम विप हो गया है। अब आज की केक को बनाने के लिए मैं क्रीम में थोड़ी सी फूड कलर डालूंगी, जस्ट एक बूंद मुझे डालना है। ये मैं ले रही हूँ lemon yellow gel food colour, जो कि केक में मोस्टली यूज़ होता है। तो देखिए इतना ही मैंने लिया है फूड कलर। फिर इसे मैं स्पैचुला से ही इस तरीके से मिक्स कर लूँगी। हल्की सी मुझे टिंट चाहिए, बहुत ज़्यादा कलर हमें नहीं देना है। अब केक को मॉइस्ट करने के लिए मैं ले रही हूँ gulab jamun की चाशनी आधा कप और दो बड़े चम्मच मैंने इसमें पानी डालकर डाइल्यूट कर लिया है। अब केक भी ठंडा हो चुका है, तो देखिए केक को अनमोल्ड कर रही हूँ मैं। मैंने कुछ नहीं किया है, जस्ट चाकू को इंसर्ट करके हल्का सा हिलाया और ये निकल गई। बटर पेपर को हटा लिया। केक बढ़िया स्मूथ और स्पंजी बना है। चलिए इसे तीन लेयर में कट कर लेते हैं। पहले बीच में चाकू से दो कट लगा लीजिए, फिर इसमें धागा को फंसा करके दोनों तरफ से धागे को पकड़कर खींच लीजिए, फिर आपके बढ़िया से लेयर्स कट हो जाएंगे केक के, और पतली लेयर्स कट होंगे और इवनली होंगे। देखिए कितनी जालीदार केक बनी है। इसी तरीके से मैंने केक के तीन लेयर्स रेडी कर लिए हैं। चलिए इसे हटा लेते हैं। क्योंकि gulab jamun cake है तो हमें gulab jamun तो चाहिए ही। मैं यहाँ पे सात gulab jamun को छोटे छोटे काट रही हूँ। दोस्तों ये gulab jamun मैंने ख़रीद कर नहीं लाया, ना ही बहुत महंगे बने हैं। ये gulab jamun को मैं बची हुई रात की रोटी में से बनाकर तैयार की थी। बहुत ही टेस्टी gulab jamun स्पंजी तो बने ही थे। इसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, आई बटन पे मैं लिंक दे रही हूँ और ये वीडियो को मैंने परसों ही शेयर किया था, तो उस वीडियो को आप ज़रूर चेक करें। gulab jamun बना ले, फिर आप केक बनाएंगे तो आपकी दोनों ही रेसिपी हो जाएगी और अच्छे से आप gulab jamun भर भर के केक में डाल पाएंगे। अब मैंने एक केक बोर्ड लिया है, इसमें मैंने थोड़ी सी क्रीम लगाकर केक की एक लेयर को रख दिया है और जो चाशनी पानी हमने मिक्स करके रखा था उससे मैं केक की लेयर को अच्छे से मॉइस्ट कर रही हूँ।
अब पाइपिंग बैग में मैंने क्रीम को भर कर लिया है। देखिए दोस्तों, आपके पास केक बोर्ड नहीं है, पाइपिंग बैग नहीं है, टर्न टेबल नहीं है, ये सब कुछ घर पर बनाने का तरीका मैंने पहले ही शेयर कर रखा है। आप मेरे केक वीडियोस को चेक ज़रूर कीजिए, आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। यहाँ आई बटन पे एक लिंक दे रही हूँ, उस वीडियो को ज़रूर देख ले। देखिए मैंने जितना मुझे चाहिए था उतना मैंने gulab jamun डाल करके अच्छे से अंदर दबा दिया है gulab jamun को और अच्छे से मैं इवन कर रही हूँ इसे। फिर मैं दूसरी लेयर केक की रख दूँगी। अब सेम प्रोसेस को हमें कंटिन्यू करना है। फिर इसमें चाशनी डालेंगे, फिर क्रीम की एक लेयर लगाएंगे, फिर उसमें gulab jamun डालेंगे, वही प्रोसेस को हम कंटिन्यू करेंगे। दोस्तों ये स्पैचुला आपके पास अगर नहीं है, यानी कि पैलेट नाइफ नहीं है, तो आप एक चाकू ले लीजिए, उससे भी काम हो जाती है। अब ये दूसरी लेयर हो गई। अब रखते हैं तीसरी लेयर केक की, जो हमारी सबसे नीचे वाली लेयर होती है। तो उससे मैं ऊपर रख रही हूँ और उल्टा रख रही हूँ। अब इसे भी मैंने चाशनी से अच्छे से सोक कर लिया है, मॉइस्ट कर लिया है केक को। इसमें मैं क्रीम को अच्छे से लगा लूँगी, लेकिन इसमें अभी gulab jamun नहीं डालनी है। पूरी केक को क्रीम से कवर करेंगे। पहले हम क्रम कोटिंग कर लेंगे, फिर अच्छे से केक को फिनिशिंग लुक देंगे इस तरीके से। आज तो मैं पैलेट नाइफ से ही इसे अच्छी फिनिशिंग लुक दे रही हूँ, नहीं तो आप एक्सपायर्ड वाली डेबिट या क्रेडिट कार्ड या फिर आप स्क्रैपर यूज़ कर सकते हैं इसके लिए। अब जितनी भी एक्स्ट्रा क्रीम होगी केक के ऊपर उसे हम क्लीन करके केक को बढ़िया फिनिशिंग लुक देंगे और चाहे तो थोड़ी देर के लिए इस केक को फ्रिज में रख दे सेट होने के लिए अभी, फिर बाकी का डिज़ाइन करें। अब देखिए दोस्तों, जितना अच्छा फिनिशिंग काम करेंगे ना उतना ही केक बेकरी टाइप की दिखेगी। अब मैं ले रही हूँ एन थ्री नोज़ल। दोस्तों स्टार नोज़ल बनाने का तरीका मैंने पहले ही आपको बता रखा है, लेकिन अगर आप केक बनाने के शौकीन हैं तो आप अलग-अलग टाइप की नोज़ल ज़रूर ख़रीद कर रखें। बहुत अच्छा लगता है कभी-कभी अलग-अलग साइज़ की, अलग-अलग शेप की नोज़ल को यूज़ करके केक बनाने में मज़ा आता है। तो मैं सेम नोज़ल को यूज़ करके कुछ बड़े फ्लावर्स, कुछ छोटे फ्लावर्स बना रही हूँ। अब मैंने ओपन स्टार नोज़ल लिया है, इससे मैं मोदक टाइप की कुछ फ्लावर्स बना रही हूँ, ये देखिए। अब मैंने छोटा स्टार नोज़ल लिया है, उससे मैं छोटे-छोटे फ्लावर्स बीच-बीच में लगा रही हूँ। इससे ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगेगा, ऐसा लगेगा कुछ फ्लावर्स के ढेर में और gulab jamun रखे हुए हैं। अब एक gulab jamun को मैंने ऐसे हाफ सर्कल साइज़ में कट कर लिया है, इसे मैं साइड में लगा रही हूँ। तो अब मैं सोचती जा रही हूँ कि कहाँ पर क्या लगाऊँ, क्योंकि पहले से मेरा कोई डिज़ाइन फिक्स नहीं होता है दोस्तों। कोई भी केक बनाती हूँ पहले से मैं ये नहीं सोचती हूँ कि क्या डिज़ाइन बनाऊँ। पहले से ऐसा नहीं कि कोई गूगल में फ़ोटो सर्च करूँ उसी को फॉलो करूँ, कभी ऐसा नहीं होता है। मैं बस केक बनाती जाती हूँ, जो दिमाग में आता रहता है उसी को ड्रॉ करती हूँ, फाइनली एक डिज़ाइन जाकर बन जाता है। तो यहाँ पर मैं जैसे जैसे सोच रही हूँ और कुछ gulab jamun के पीसेस रख रही हूँ। अभी छोटी वाली स्टार नोज़ल से मैंने साइड में कुछ फ्लावर्स क्रिएट किए, फिर मुझे लगा एक बॉर्डर बना लेनी चाहिए, तो उसी से मैंने एक बॉर्डर भी बना लिया है नीचे की तरफ।
अब क्योंकि ये gulab jamun cake है तो इसमें थोड़े से चांदी का वर्क, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे तो और अच्छा लगेगा। तो मैं gulab jamun के ऊपर चांदी का वर्क लगा रही हूँ। ये ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं और पिस्ता ज़रूर डालें, इससे बहुत ही सुंदर लुक आता है। और gulab jamun हो या फिर रसगुल्ला या रसमलाई, पिस्ता तो इन सब की जान होती है। थोड़े से सैफरन थ्रेड्स यानी कि केसर के धागे डाल रही हूँ और ये देसी गुलाब की पंखुड़ियाँ है। कई बार मैंने बताया है ये मेरे ही गार्डन के है, मैं सुखा कर रखती हूँ और उसे मैंने डाल दिया। देखिए कितनी सुंदर लग रही है ना, वाह। और हाँ, ये जो खाली जगह है यहाँ पर आप विश लिख सकते हैं, जैसे हैप्पी बर्थडे, हैप्पी एनिवर्सरी, ऐसे सब। और देखिए फाइनली केक कितनी सुंदर लग रही है, है ना दोस्तों। चलिए अब इसे काट लेते हैं। दोस्तों ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को और gulab jamun घर पर बनाकर फिर केक बनाइए। gulab jamun के वीडियो को ज़रूर चेक करें। और हाँ, दोनों ही रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में बताना। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। आज के लिए इतना ही, bye bye and take care.